आपने नेहा राज का वो गाना तो सुना होगा जिसमें नेहा दूधू को दूध के फैक्ट्री में नौकरी लगवाती हैं। आपने नेहा का वो गाना भी सुना होगा जिसमें वो गाती हैं कि आज भर ढील दा ढोड़ी जनी छील दा। लेकिन हम आपको नेहा राज का एक गाना सुनाते हैं जिसमें नेहा बताई हैं कि मम्मी बनने पर कैसा दर्द होता है। जी हाँ, भोजपुरी सिंगर नेहा राज का एक नया गाना आया है जिसमें नेहा राज सबको बताती हैं कि सटने पर कैसा दर्द होता है और माँ बनने में जो दर्द होता है वो कैसा होता है। तो चलिए नेहा राज का वो गाना सुनते हैं जिसमें अंकुश राजा गाते हैं कि धन केकरा ला बोला तू सेव करेलू हो कि बीबी तू कैसन बिहेव करेलू, जाने लू रानी मेहरारू के खातिर सब कुछ ओकर मरद होला। तो आगे नेहा राज कहती हैं कि सटम न देही के हरज होला, मम्मी बने में दर्द होला। तो ये था नेहा राज और अंकुश राज का नया गाना। लेकिन हम आपको प्रमोद प्रेमी का एक नया गाना सुनाते हैं जिसमें प्रमोद प्रेमी गाते हैं कि गलती भइल भारी बानी पछतात रे, फेरा में पर गईनी मानी हम बात रे, गईनी खेले टोली में होली ठंडा मोर दिमगवा कर दिहले, सखी यादव जी आपन नगवा हमरा अगवा कर दिहले। तो ये आपने सिंगर प्रमोद प्रेमी का गाना भी सुन लिया जो द्व्यर्थी संवाद से भरपूर और अश्लीलता के चाशनी में डूबा हुआ था। प्रमोद प्रेमी के ऐसे गाने से साफ स्पष्ट हो जाता है कि अपने गाने में यादव अहिरान करना कभी नहीं छोड़ेंगे। प्रमोद प्रेमी का ये कोई पहला गाना नहीं है जिसमें वो यादव समाज को केंद्र बिंदु बनाकर गाना गाते हैं, जबकि प्रमोद प्रेमी हमेशा ऐसे गाने लाते रहते हैं जिसमें वो यादव जाति का पावर किसी न किसी तरीके से दिखाते रहते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि प्रमोद प्रेमी के और गाने ऐसे कौन-कौन से हैं जो जाति पर आधारित हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। आपने लालू राज यादव, प्रमोद प्रेमी यादव, खेसारी लाल यादव जैसे कई गायकों के जाने कितने ऐसे गाने सुने होंगे जो यादव जाति को केंद्र में रखकर बनाए गए हैं। ऐसे गानों से इनको यही लगता है कि यादव के लाठी में सबसे ज्यादा पावर होता है। ऐसे ही बबुआन जाति वालों को भी लगता है कि उनके बंदूक में सबसे ज्यादा पावर होता है और इसी पावर के दम पर वो किसी को रात भर नचा सकते हैं, होली में किसी की चोली में रंग डाल सकते हैं, अपने लाठी के दम पर किसी का साया लसार सकते हैं, अपने बंदूक के दम पर किसी में पिचकारी डाल सकते हैं। ये भोजपुरी के अलग अलग जाति के कलाकार अपनी अपनी जाति के नाम पर रोज रोज गाना लाते हैं और अपने गाने से ही अपनी लाठी और अपने बंदूक का पावर दिखाते हैं। हम आपको कुछ ऐसे गानों का टाइटल बताते हैं जो सिर्फ यादव जाति पर बनाए गए हैं, जिसमें एक गाना है जिसका नाम है यादव जी को सैया बना लीजिए, और ये गाना आज से एक साल पहले खेसारी लाल यादव ने लाया था। उसके बाद प्रमोद प्रेमी एक साल पहले एक गाना लेकर आए थे जिसका नाम यादव जी के खटाल में चुम्मा था। दो साल पहले टुनटुन यादव यानी अहिरान स्टार एक गाना लेकर आए थे जिसका टाइटल था यादव जी के देदा निहुर के। उसके बाद खुशी कक्कर एक गाना गाती हैं जिसको टाइटल देती हैं कि यादव जी के हम आइटम हैं रे। तानिया झा भी ये गाना गाती हैं जिस गाने का टाइटल था जाड़ा में जादव जी जोबन कैले हेते हेते। ऐसे ऐसे जाने कितने जातिगत गानों का ढेर Youtube पर पड़ा हुआ है जिसको भोजपुरी की लेडी सिंगर ने भी गाया है।
आप खुद सोचिए कि भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री कैसे गीत संगीत से भटक कर जाति के बीच उलझ कर रह गई है। प्रमोद प्रेमी तो ऐसे गायक हैं जिनका नाम भोजपुरी के अच्छे गायकों की लिस्ट में आता है, लेकिन कुछ समय से प्रमोद प्रेमी ने ऐसे ऐसे जातिगत गाने गाकर अपनी छवि धुंधली कर ली है। यानी इस वक्त प्रमोद प्रेमी के ऐसे ऐसे गाने आ रहे हैं, उसको देखकर तो साफ लगता है कि प्रमोद प्रेमी अपने लक्ष्य से भटक चुके हैं। वो असली गीत संगीत का मतलब बिल्कुल भूल चुके हैं। जहां तक अश्लील जातिगत गानों की बात है तो इसमें नाम भोजपुरी गायक और अभिनेता खेसारी लाल यादव का सबसे पहले आता है, लेकिन अभी लंबे समय से खेसारी लाल यादव ने कोई ऐसे जातिगत गाने नहीं गाए हैं। इसके बावजूद प्रमोद प्रेमी लगातार ऐसे गाने ला रहे हैं, जबकि ये बातें अक्सर बीच में उठती रहती हैं कि आपको गाना गाना है तो आप तमाम विषयों पर गाना गा सकते हैं, देश के विभिन्न मुद्दों पर गाना गा सकते हैं, लेकिन जातियों पर गाना गाकर किस प्रकार की गायकी है। और सबसे बड़ी दिक्कत तो ये है कि ऐसे गानों को सुनने वाले श्रोता भी ऐसे टुटपुंजिया गायकों को अपना आदर्श मानने लगते हैं। ऐसे ऐसे जातिगत गाने सुनने के बाद उनको अहिरान स्टार, ग्लोबल स्टार जैसे टैग से उनको सम्मानित करने लगते हैं। जाति आधारित गाने सुनने के बाद जब आप ऐसे गायकों से बात करने जाइए और उनसे पूछिए कि आप हमेशा जाति पर आधारित गाने क्यों गाते हैं, तो ऐसे गायकों का ये जवाब होता है कि हम अपनी जाति का प्रमोशन करते हैं, इसलिए ऐसे गाने गाते हैं। बाकी ऐसे गाना गाने के पीछे हमारा इरादा दूसरी जातियों को नीचा दिखाना नहीं होता है। हालांकि ये कलाकार ऐसे ऐसे गाने गाते हैं और गाते वक्त ये भूल जाते हैं कि ऐसे गानों से अपनी जाति को प्रमोट करें या ना करें, अपनी जाति का नाम बढ़ाएं या ना बढ़ाएं, लेकिन अपनी जाति का इमेज खराब जरूर कर लेते हैं। आप खुद सोचिए कि जब आप सुनिएगा कि यादव समाज अपने समाज की लड़कियों को लाठी और बंदूक के पावर दिखाकर रात भर नचाया है, तो आपके दिमाग में यादव जाति की भला क्या इमेज बनेगी। बाकी आप ऐसे कलाकारों को क्या कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करती हूँ और मिलते हैं ऐसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।